देख रहे हैं आप यह किसी भी तरह से लड़की नजर आती है अगर तुम आजकल के जमाने की लड़की में 30 साल पहले की लड़की देखने की कोशिच करोगी तो निराशी होना पुड़ेगा आपने बिल्कुल ठीक कहा निर्मला जमाने के साथ चलना और बदलना सिखो एक बात कहूं आपने अपनी बेटी को जरूर से जादा छूट दे रखिए लो बीच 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 में टोक भी दिया कीजिए अब तुम तो टोकती ही रहती हो और निर्मला अच्छे खांदान का एक उसूल है घर में एक आदम अब इसके लिए कोई लड़का वड़का देखिए ताकि इस दिम्मेदारी से भी हम मुक्त हो जाएं वो तो है इस बारे में मैंने अपने कंपनी के मैनेजर गूपलदास जी से बात की है नमस्ते मालिक नमस्ते मालकी बड़ी लंबी उमर है आपकी आपको याद किया और आ तो नहीं चली गई तो इस घर में तो अंधेरा चा जाएगा और मुझे मालूम है कि आप उसके जुदाई बरदास्त नहीं कर पाएंगी आप कहते तो ठीक है मगर मगर एक तरीका है बेटी का व्या भी हो जाए और घर में खुशी का उजाला भी बरकरार रहे है वो कैसे व होगा आप एक दफे हुकम तो कीजिए एक अच्छा खांदानी इजदार घर जवाई चाहिए फिर देखिये मैं लड़कों की लाइल लगा दूंगा को बाल दाजी सिर्फ हमारी पसंद से क्या होगा आखि लड़का पसंद करना है तो मोना को ही मोना को है इसलिए पहले मोन करते हो गई है okay daddy bye आदी हाद अजं मारी इवी! मारी इवी! पादी, डादी, थेलो, हाँ बड़ी, मामस्ता अंकर, वहीं तुम अनील, आ पादी, अपलगाजी, इसे कल देखता हो, जाई हाँ. वोला बैटी, तुम शहर चल गई थे ने? जी हाँ डैडी, वहीं तो मुझे अनिल मिले आँ डैडी, आज कॉलेज के All India Karate Competition का लाग से था अच्छा, पिर कैसा रहा competition? ओ, टेरिफिक डैडी अनिल ने तो All India Karate Champ को मार मार के चटाई की तरह चप लाकन दिया अच्छा, बहुत अच्छा के बेटे तुमने, अधिल बेटे, चैंपिंशिंप बुबार रखो पाच्छा बेटे, बैठो तो होना बेटी, आश्टा वाश्टा कराओ, चाइवाँ पीकर जाओ, मैं जारा काम में हूँ अच्छा जी, नमस्ते आप कहा जा रहे हैं, आपके साथ तो मुझे एक बहुत इंपॉर्टन डिसकेशन करनी है, आएए अरे, आएए बैठिये, क्या कर रही हो कुछ नहीं, बिठा रही हूँ और आज मैं तुमसे खास बात करना चाहती हूँ अरे कौन सी खास बात मैं जवान हो गई हूँ अच्छा, ओ हाँ हाँ, आज के पेपर पे आया था तुम फिर मज़ाग करने लगे अरे तुमसे किसने कह दिया के तुम जवान हो गई हो मुना लगी जवान होती है ना तो उसे अकल आती है, अकल आती है तो ला जाती है और ला जाने के बाद कोई लड़की किसी गया लड़के को इस तरह जाकूँ की तरह जबर्दस्ती उठा का नहीं लाती तो क्या करती? मजबूरी थी घर में मेरी शादी की बातें चल रही है तो मुझे क्यों उठा का लाई? मैं कर तुम्हारी शादी में बेंट बढ़ जाओंगा? तुम मेरी शादी में दूला बनोगे मेरे साथ ऐसा आप मज़ाग नहीं करना शादी करना मज़ाग है क्या? तुम्हें करोड़ पुती बाप की एकलाती अउलाद हो सारी जिन्देगी बंगलों में रही हो समीन पर कदम कम रखे ज़्यादा तर गाड़ियों में गुनियों और मैं एक अनाथ ना मा ना बाप बच्पन से मामा मामी के दर पर पढ़ा हूँ पहने के लिए खुब की कोई छट भी नहीं है बच्पन से मामा मामी की रोटिया खाकर प्राइबेट ट्यूशन देकर अपनी पढ़ाई खत्म की है ऐसे इंसान के साथ अगर नाता जोड़ोगी तो जिन्दे की भर पच्चता होगी बिल्कुल नहीं पच्चता होगी तुम शायद मेरे डैडी से डरते हो कि कहीं वो इंकार न कर दे लेकिन वो अपनी बेटी की पसंद को ही अपनी पसंद समझते है और जहां तक तुम्हारा सवाल है तो डैडी तुम्हे बेहर पसंद करते है हर वस्त तुम्हारी तारीफ करते रहते है जब कोई दौलत वाला किसी गरीब इंसान पर खुश होता है न तो उसे नौकरी दे देता है बक्षीज दे देता है लेकिन उसके हद में अपनी बेटी का हद कभी नहीं देता अमी प्रोनाम कर रहा है लेकिन आप क्या कर रहे थे अरे पिछले गेंटे से दस पैसे दूड़ रहा हूँ अरे नहीं कहीं कर गए बेटा तो आ गया अरे मामी कैसे हो प्रमा अच्छी तो मैं तुझे आप बनाऊंगा यह देख यह तारी ते रे लिए तो क्या मेरे लिए अरे मामी यह यह सौल तुम्हारे लिए यह देखो अहाँ बिल गया बिल गया जय हो लक्ष्मी देवी जय हो अरे अरे मामा यह धोती आपके लिए तरह यह धोती आरे भाजे बर्सों से तुम मुझ पर बोज बने बैटे हो है यह 10-15 रुपे के कपड़े लाकर तुम उस मा मैं बैटी को बवमा को मना सकते हो मुझे नहीं है अरे मामा जी अभी तो शहल से वकलत की परिक्षा कि नह रहा हो जब तक पास नहीं हो जाँगा नौकी कौन दे दो तूप तक हो गगा कल शाम तक हो जाएगा औरे उनिवर्सीटी का रिजल्ट है कब से कम दो महिने लगें इसका मतलब है तीन जबातीन जबातीन यानिके नवे दिन में यानिके तीन महीने में आर्सो दास लोटिया खाएगा उसके बाद सब्जी और भाजी अलग दो वक्त की चाय अलग अरे माद बरबाद हो जाओंगा ला इसी बाते करते हो जी आपने कभी अनियल के लिए कुछ किया है आपको तो इस बात की भी परवा नहीं कि परिवार के लिए भी आपका कुछ करता विया है पत्नी गई जान्नम में लेकिन बेटी के लिए कम से कम एक बाप का कुछ फर्ज होता है हाँ फर्ज फर्ज मुझे मत पर उनकी मागे पूरी, हाँ, देर दो रुपए की बात होती, तो दिल पर पच्छर रख कर उनकी मागे पूरी भी कर देता, लेकिन उनका मफ्तों ने, तो गजबर की लिए साथ में समादी थी, याद है, बुलिस परकर एक हफता भर में बेहोच आथा, हाँ, आप तो हफता बेहोच पड़े रहे, लेकिन लड़की जिमगी भर महके में पड़ी रहेगी, हाँ, तो पड़ी रहे, इस जनम है क्या, आगले जनम कर पड़ी रहे, लेकिन मैं देज नहीं दूँगा, नहीं दूँगा, नहीं दूँगा, हाँ, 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 हाँ ए पगली, ए मेरी पगली बेन, तु क्यों रोती है, तुरा भाई है ना, दिखना एक हफ्ते के अंदर मेरे बुद्धु जीजा जी, यानि के तेरे पती परमिश्या को यहां लाकर पगड नहीं किया ना, तो मेरा नाम बदल देना, नहीं भी वो नहीं आएंगे, पिताची उ क्याल अपनी बत्ते से दिखा, ए चीनी केंची